दोस्तों हम कंटिन्यू करते हैं और JavaScript में आज हम देख-, देखेंगे Dynamic Array. Dynamic Array क्या होता है? तो Dynamic Array को समझने के लिए हमारे पास, आ, JavaScript में एक अरे हम लोगों ने बनाया है जो कि एक नंबर्स, आ, जो कि एक नंबर्स नाम का अरे है और इसमें जो वैल्यू है वो 10, 20, 30, 40, 50, यानी ओवरऑल इसमें 5 वैल्यू है। और हमारे पास में एक अरे यहाँ पर है जो हम लोगों ने, आ, यहाँ पर हम लोगों ने एक अरे डिज-, ए, ए, अरे का जो मेमोरी स्ट्रक्चर है वो हम लोगों ने डिजाइन किया है। और अरे का जो मेमोरी डायग्राम है वो ये कहता है कि यहाँ पे, आ, जो वैल्यू है वो 0 वाले इंडेक्स पे 10 है, 1 वाले पे 20 है, 2 वाले पे 30 है, 40 और 50। इस तरीके से हमारा जो अरे है वो बन गया। ठीक है, अब हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर हम लोगों ने लिखा नंबर 10 is equal to 45, यानी कि हम लोगों ने बताया कि इंडेक्स नंबर 10 पे 45 को ऐड कर दो। तो JavaScript क्या करेगी, JavaScript इस अरे को एक्सप्लोर करेगी और इसमें इंडेक्स 11 तक सेल बना देगी, ब्लॉक बना देगी। यहाँ पर 0 से लेके 4 इंडेक्स तक तो ये वैल्यू एज इट इज रहेगी, लेकिन इंडेक्स नंबर 5 से लेके इंडेक्स नंबर 10 तक, इंडेक्स नंबर 5 से लेके इंडेक्स नंबर 10 तक जो वैल्यू रहेगी वो यहाँ पर, आ, इंडेक्स नंबर 10 तक जो वैल्यू रहेगी, जैसे कि हम लोगों ने बोला इंडेक्स नंबर 10, तो इंडेक्स नंबर 10 यानी इंडेक्स नंबर 4 तक तो ये वैल्यू रहेगी, लेकिन 5, 6, 7, 8, 9 और 10 यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया है। ये जो वैल्यू है यहाँ पे आ जाएगी 45 वैल्यूज और ये जो वैल्यू है वो यहाँ से हो जाएगी डिलीट, यानी कि ये वाला जो इंडेक्स है वो अरे से हो जाएगा, अ, डिलीट। ये कुछ इस तरीके से अरे बनेगा और इसमें 11 सेल बनेंगे, ये 11 बनेंगे। इसकी इंडेक्सिंग क्या होगी, 0 1 2 3 4 और 5 से लेके, यानी कि 5 6 7 8 9 10, तो 5 से लेके 9 तक जो है वो अनडिफाइंड वैल्यू स्टोर हो जाएगी और इंडेक्स नंबर 10 में जो है वो 45 चला जाएगा। तो इस तरीके से JavaScript क्या करेगी, और ये जो इंडेक्स 11 है ना, इसको भी हमको रिमूव करके यहाँ से हमको रिमूव कर देना होगा। अरे का कुछ स्ट्रक्चर होगा, कुछ इंडेक्स वैल्यू होगी, वो कुछ इस तरीके से होगी। तो हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से JavaScript डायनामिकली अरे को इंक्रीज कर देती है रन टाइम पे। तो हम लोग इस तरीके से, और यहाँ पर जो है वो अनडिफाइंड वैल्यू डाल देती है, बिकॉज अरे के किस प्रिंसिपल पे काम करता है कि कंटिन्यूअस अरे जो है वो कंटिन्यूअस मेमोरी लेता है। अब हम लोग एक और कंसेप्ट, अ, देखते हैं JavaScript का, और जो एक और कंसेप्ट है JavaScript का वो ये कहता है कि किस तरीके से हम लोग, अ, हाँ, एक और कंसेप्ट हम लोग यहाँ पे JavaScript का देखते हैं। तो जावा जो एक और कंसेप्ट है वो ये कहता है कि मिक्स वैल्यू हम लोग किस तरीके से दे सकते हैं JavaScript में। मिक्स वैल्यू का क्या मतलब होता है, यहाँ पर हम लोग दे सकते हैं कि अरे और array with array array with array with mixed values, है ना, अरे विथ मिक्स्ड टाइप हम लोग बोल सकते हैं, अरे विथ मिक्स्ड टाइप्स। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर आप एक अरे बनाना चाहते हो तो जैसे आपने एक अरे बनाया, मान लो आपने ऑब्जेक्ट नाम से अरे बनाया, तो अरे में आपने लिखा ओबीजे, ओबीजे में आपने क्या वैल्यू दी, आपने एक वैल्यू दी थी टेन कॉमा, दूसरी वैल्यू आपने यहाँ पर कोई नेम, जिसे आपने यहाँ पर कोई नेम दे दिया, और तीसरी वैल्यू आपने मान लिया दे दिया 75.5। तो ये इस तरह का अरे आप JavaScript के अंदर क्रिएट कर सकते हो। इसमें आप देख रहे हो तीन वैल्यू है, यहाँ पर एक स्ट्रिंग भी है, नंबर भी है और फ्लोट भी है। अब इसका जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा, इसकी जो वैल्यू बनेगी, इसमें जो अरे बनेगा वो किस तरीके से बनेगा, वो इसमें से बनेगा कि आप यहाँ पे लिख दोगे ओबीजे और ओबीजे में यहाँ पे लिख दोगे zero, OBJ zero is equal to यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी टेन, दूसरा यहाँ पर आएगा ओबीजे और ओबीजे में यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी वन और वन में यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी जो भी मैंने लिखी स्ट्रिंग में, जैसे कि सचिन वगैरह वगैरह जो है वो यहाँ पर जाएगी, और OBJ OBJ two, OBJ two में यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी जो भी वैल्यू है, जैसे कि यहाँ पर जाएगी 75.5, तो ये वैल्यू ओबीजे टू में आ जाएगी। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर मिक्स वैल्यू अरे भी बना सकते हैं, और दूसरा जो यहाँ पर हम लोग बना सकते हैं वो जो रीसाइज है वो भी हम लोग अरे को कर सकते हैं, जिसको कि Dynamic Array बोला जाता है।